Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name.
ਆਓ ਦੇਸੀ ਜੇ ਗੀਤ ਦਾ ਟਰੈਪ ਵੀ ਬੀਟ ਆ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਕੱਢਦੇ ਸਪੀਕਰਾਂ ਤੇ ਵੱਜਦੇ ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ। ਬਰਾਊਨ ਮੁੰਡੇ।
तो हे गाइस, आपका भाई लेकर आ गया एक और free fire trending video editing. तो हो सकता है आपने इस तरह की वीडियो एडिटिंग अभी तक नहीं देखी हो। तो अगर आप भी इस तरह की वीडियो एडिट करना चाहते हैं ना, तो आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि इस तरह की वीडियो को कैसे एडिट किया। बट इसके लिए गाइस आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना पड़ेगा। तो चलिए फिर वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो कर देते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले गाइस आपको kinemaster ओपन कर लेना है एंड kinemaster ओपन करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर अपनी एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऐड करना है। तो वो आपको कैसे करना है अभी मैं आपको बताता हूँ। तो इस तरह से आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेनी है और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको कैसे करना है चलिए बताते हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, आपको अपने मतलब होम स्क्रीन, मतलब फ़ोन की जो होम स्क्रीन होती है ना, यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लेनी है। एंड आपको ये अपना गेम वगैरह जो है वो यहाँ पर मतलब सेट करना है इस कोने पे। एंड यहाँ पर करने के बाद आपको गेम को यहाँ से स्टार्ट कर देना है। तो मतलब ये आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट रखनी है, ठीक है। और इस तरह से आपका गेम प्ले हो जाएगा एंड आपका इस तरह से पूरा कंप्लीट लॉबी तक आपको स्टार्ट रखना है और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको सेव कर लेनी है। एंड उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, kinemaster ओपन करना है। एंड kinemaster ओपन करने के बाद आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऐड कर लेना है। और ऐड करने के बाद आपको सिंपली इधर आना है एंड आने के बाद आपको इसको रोटेट पे क्लिक करके और इस तरह से आपको रोटेट कर देना है। एंड उसके बाद आपको वीडियो को थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ाना है, मतलब जो हमने गेम को यहाँ से प्ले किया था ना और गेम पे जब हमने टैप किया था वहाँ तक आपको रखना है। थोड़ा सा और पीछे करेंगे एंड यहाँ पर क्लिक करेंगे और कैची पे क्लिक करेंगे और ट्रिम टू लेफ्ट और प्लेट पे कर देंगे, ठीक है ना गाइस। तो अभी हमारे पास इतनी वीडियो क्लिप आ चुकी है। एंड उसके बाद वीडियो को थोड़ा सा प्ले करेंगे, जब ये मतलब गरेना लिख के आएगा ना वहाँ पे आपको रोकना है और रोकने के बाद आपको कैची पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको स्प्लिट एट प्लेट पे कर देना है। और उसके बाद गाइस वीडियो को और आगे मत मतलब बढ़ाएंगे, जब लॉबी आ जाएगा ना, लॉबी पे आपको यहाँ पर ट्रिम करना है। तो इस तरह से लॉबी आ जाएगा, वहाँ पे आपको वीडियो को रोकना है और कैची पे क्लिक करना है। और कैची पे क्लिक करने के बाद तो कैची पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको इसको शुरू से ट्रिम कर देना है, ठीक है गाइस। तो अभी आपको इतना रखना है एंड आपको 9 सेकंड तक वीडियो को रखना है और कैची पे क्लिक करके trim to right of plate पर कर देना है। एंड उसके बाद गाइस सिंपली आपको आना है स्टार्टिंग पॉइंट पे और उसके बाद आपको जाना है लेयर पे एंड जाना होगा मीडिया पे। और मीडिया पे जाने के बाद आपको मैं एक ग्रीन स्क्रीन वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। सारा मटेरियल आपको कैसे डाउनलोड करना है आगे मैं वीडियो में बता दूंगा। तो इस तरह से आपको पहले इसको एरो से रोटेट करके और इस एरो से पकड़कर इस तरह से फुल स्क्रीन पर ऐसे एडजस्ट कर देना है।
ठीक है ना। अभी आपको इसका क्रोमा की को मतलब इनेबल करना है। तो क्रोमा की को इनेबल करने से पहले आपको इसको लास्ट से ट्रिम कर देना है। तो लास्ट से इसको ट्रिम कर देंगे एंड अभी इसका क्रोमा की को यहाँ से इनेबल करेंगे। तो इधर आएंगे और आने के बाद आपको क्रोमा की पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। तो अभी गाइस आपको क्या करना है, आपको मतलब जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ना इस पर क्लिक करना है और क्रॉप पे जाना है और क्रॉप पे जाने के बाद मतलब जूम आउट करना है, ठीक है। जूम इन नहीं करना, मतलब जूम आउट करना है। तो आपको डबल फिंगर से इस तरह से जूम आउट कर देना है और ज़्यादा नहीं करना, मतलब फ़ोन की स्क्रीन के हिसाब से आपको सेट करना है। ओके गाइस, तो बस इतना करना है और आपको बराबर पर क्लिक करके इसको ओके कर देना है। एंड उसी तरह के गाइस आपको सेकंड वाली स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक करना है और क्रॉप पे जाना है एंड इसको भी वैसे ही जूम आउट कर देना है और स्क्रीन के हिसाब से आपको इसको सेट कर देना है और बराबर पे क्लिक करके इसको भी ओके कर देते हैं। तो ठीक है गाइस, हमारी इतनी मतलब क्लिप जो है ना वो तैयार हो चुकी है। एंड स्टार्टिंग में आएंगे और लेयर पे जाएंगे और जाना होगा मीडिया पे। और मीडिया पे जाने के बाद आपको एक और ग्रीन स्क्रीन वीडियो मिलने वाली है, वो भी आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना। तो इसको जब गाइस आप आगे बढ़ाएंगे ना तो यहाँ पर एक आपको हाथ देखने को मिलेगा। तो इस हाथ को आपको ऐसे सेट करना है, मतलब थोड़ा सा आगे बढ़ाना और इस तरह से हाथ मतलब टैप करेगा ना तो इसको आपको पहले तो क्रोमा की को इसको एनेबल कर लेना है, ठीक है। और एनेबल करने के बाद और हाथ को थोड़ा सा बड़ा भी कर लेना है। और ये हाथ मतलब ऐसा लग रहा है ना, मतलब जादू से आ रहा है, तो थोड़ा सा इसको मतलब नीचे से आना है, तो थोड़ा सा इसके साइज़ को भी बड़ा रखना है और इसका जो फिंगर है ना वो गेम के ऊपर टैप करना है। तो इस तरह से आप इसको बड़ा कर लेना है एंड आपको इस तरह से आप रख सकते हैं। तो आप खुद समझदार हैं, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर लेना। और इस तरह से जब आप इसको थोड़ा सा प्ले करेंगे ना तो ये फिंगर से मतलब गेम टैप करेगा और यहाँ से गेम ओपन हो जाएगा। और फाइनली यहाँ पर क्या करेंगे, लास्ट से इसको हम ट्रिम कर देंगे, ठीक है। फिंगर वाला जो ग्रीन स्क्रीन है उसको लास्ट से इतना ट्रिम कर देंगे। तो ठीक है गाइस, अभी हमारी इतनी वीडियो बन चुकी है एंड उसके बाद आपको आना है वीडियो के लास्ट में। और लास्ट में आने के बाद यहाँ पर सिंपली क्या करना है, आपको मतलब मीडिया पे जाना है। और मीडिया पे जाने के बाद सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ से एक बैकग्राउंड को ऐड करना है। किसी भी कलर का आप बैकग्राउंड ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ से वाइट कलर का ले लेता हूँ एंड इसको ड्यूरेशन को बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद प्लस पर रोकेंगे और प्लस पर रोकने के बाद तो थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेते हैं। और इसके बाद गाइस आपको जाना होगा लेयर पे एंड जाना है मीडिया पे। और मीडिया पे जाने के बाद आपको मैं एक और मतलब फ़ोटो दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और पीएनजी फाइल होगी, आपको उसको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। और जब गाइस आप इसको सिंपली यहाँ से ऐड करेंगे ना तो इस तरह से आपको छोटा होगा, ठीक है। इसको आपको फुल स्क्रीन पर ऐसे जूम कर लेना है। और इस तरह से आपको फुल स्क्रीन पर जूम करने के बाद मतलब इसके ड्यूरेशन को भी हमें बड़ा कर लेना है, तो इसका लेंथ है ना वो इसको फुल कर लेना है। और अभी आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे आपको रोकना है एंड यहाँ पे रोकने के बाद आपको लेयर पे जाना है और आपको मीडिया पे जाना होगा। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर एक बैकग्राउंड ऐड करना होगा, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरह का आपका एक मतलब गेम प्ले का बैकग्राउंड होगा, इसको ऐड कर लेना। और ऐड करने के बाद इसको मतलब स्क्रीन में सेट करना है। तो सेट करने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा पहले इसको क्रॉपिंग पे जाके और नीचे से थोड़ा सा इसे क्रॉप कर लेना है।
और फिर से आप इसको मतलब स्क्रीन के हिसाब से सेट करके देख लेना। तो अभी भी गाइस ये थोड़ा सा मतलब बड़ा है ना, तो थोड़ा सा हम इसको और क्रॉप करेंगे। तो क्रॉप पे जाएंगे और नीचे से थोड़ा सा और क्रॉप कर लेंगे। तो परफेक्ट गाइस, ठीक है। अभी आप इसको ओके कर देंगे एंड अभी आपको इस पर क्लिक करना है और आपको थ्री डॉट दिख रहा है ना, इस पर सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको सेंड टू बैक पर क्लिक कर देना है। तो आपका ये मतलब फ़ोन की स्क्रीन के बैक साइड में चला जाएगा। इसके भी ड्यूरेशन को फुल कर देना। तो ठीक है गाइस, अभी आपको प्लस पर रोकना है एंड प्लस पर रोकने के बाद फिर से आपको लेयर पर जाना है और मीडिया पे जाना है और आपको डिस्क्रिप्शन में एक और ग्रीन स्क्रीन वीडियो दे दूंगा, वो भी आप डाउनलोड कर लेना। तो फाइनल वीडियो आपकी इस तरह से होगी, इसको भी ऐड कर लेना। और ऐड करने के बाद पहले तो आपको इसका क्रोमा की को मतलब थोड़ा सा बड़ा कर लेना और यहाँ से इसका क्रोमा की को ऑन कर लेना। तो इसका क्रोमा की भी ऑन कर लेंगे ना, तो यहाँ से पहले क्रोमा की पे क्लिक करते हैं और यहाँ से इसको इनेबल कर देंगे। एंड अब यहाँ देख रहा हूँ थोड़ा सा ग्रीन आ रहा है, ठीक है। तो आप नीचे वाले से इसको थोड़ा सा इधर कर देना, तो आपका जो ग्रीन कलर है ना वो पूरा तरह से यहाँ से चला जाएगा। एंड अब इसका हम साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और चाहे तो आप बड़ा कर सकते हैं या फिर आप इतना भी रख सकते हैं। तो अभी आप देख रहे हो ना, यहाँ से मतलब ये करेक्टर शुरू में खड़ा है ना, तो ये आपको थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा पार्ट हटा देना है और अब इसको लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे सेट कर देना है। तो अब ये करेक्टर मतलब इस तरह से पहले करके देख लेंगे तो ये इस तरह से आएगा। तो इसको उठाकर आपको मतलब इधर रख देना, ठीक है। जो मतलब दीवार बनी है ना, इसके पीछे से ऐसा लगेगा आएगा। और जब गाइस ये जंप करेगा इस तरह से, यहाँ पे आपको रोकना है, थोड़ा सा और ऊपर उठाएंगे और ये करेक्टर मतलब इस तरह से बॉल के ऊपर से ऊपर साइड उठेगा ना, वहाँ पे आपको रोकना है। एंड इस पर क्लिक करना है और आपको की पर क्लिक करना है, ठीक है। और की पे क्लिक करने के बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाना है और आगे बढ़ाते ही मतलब जब ये करेक्टर इस तरह से नीचे की तरफ आएगा ना, वहाँ पर आपको रोकना है और इस करेक्टर को उठाकर नीचे यहाँ पर रख देना है। बस गाइस इतना आप जब करेंगे ना तो आप इसको प्ले करके चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी ये लग रहा है ना कि मतलब फ़ोन के अंदर से बाहर आ चुका है। तो इसी तरह की गाइस मैं और भी वीडियो बना चुका हूँ, जैसे कि करेक्टर कंप्यूटर से बाहर कैसे आया। तो अगर वो वाली आपने वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। एंड अभी क्या करेंगे, लास्ट से हम इसको ट्रिम कर देंगे और इसी तरीके से जितने भी पैक है ना उन सभी को हम यहाँ लास्ट से ट्रिम कर देंगे, ठीक है ना गाइस। एंड इसके बाद अब यहाँ पर आपको सॉन्ग डाउनलोड करना है तो सॉन्ग आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो अब गाइस आपको बताते हैं कि मतलब मटेरियल को कैसे डाउनलोड करना है। तो डिस्क्रिप्शन में जो मैं आपको लिंक दूंगा ना, जब आप ओपन करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस होगा। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नीचे लिंक दिख रहा है ना, आपको इस पर टैप कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर टैप करते हैं ना तो आप डायरेक्ट यहाँ से मीडिया फायर डॉट कॉम पर चले जाएंगे, मतलब आप सारे मटेरियल पे पहुँच जाएंगे। एंड गाइस आपको एक एक करके सारा मटेरियल डाउनलोड करना है, ठीक है। बहुत सारे भाई ये समझते हैं मतलब एक बार में सारा मटेरियल डाउनलोड हो जाए, तो ऐसा नहीं है गाइस, एक एक करके डाउनलोड करना है। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा, ठीक है, फ्री फायर ग्रीन स्क्रीन, और यहाँ से सिंपल यहाँ पर टैप किया और ये ऑटोमेटिक यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा, बट आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो फाइनली यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। एंड अभी इसी तरह से गाइस हम मतलब इसको बैक कर देंगे।
और बैक करने के बाद अभी यहाँ पर नेक्स्ट आपको एक पैक डाउनलोड करके दिखाते हैं। और अगर आप जैसे फ़ोटो डाउनलोड कर रहे हैं ना तो इसका थोड़ा डाउनलोड मतलब अलग होगा। अभी आपको कॉर्नर पे जो एरो दिख रहा है ना, सिंपल आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और ये आपका फ़ोटो भी डाउनलोड हो जाए। तो गाइस बहुत आसान तरीका है सारा मटेरियल डाउनलोड करने का। बहुत सारे भाइयों को यहाँ पर प्रॉब्लम आती है, इसीलिए मैंने ये बताया है कि डाउनलोड कैसे करेंगे। तो गाइस देर किस बात की, फटाफट इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना, वीडियो को लाइक करना और एक अच्छी सी comment जरूर कर देना। चैनल पर अगर पहली बार आना, चैनल को Subscribe करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। और गाइस एंड स्क्रीन में आपको वीडियो शो हो रही होंगी, इन वीडियो को भी देख लेना।